हे हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मृण्मय, the dark talks के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो क्राइम से थोड़ा हटके है। ये एक बेहद ही दुखद लेकिन बहुत ही मोटिवेशनल कहानी है। तो उम्मीद करता हूँ ये कहानी आपको अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much. दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है इस दुनिया के एक सबसे महान पेंटर की कहानी और उस पेंटर का नाम है विंसेंट वैन गॉग। दोस्तों, विंसेंट वैन गॉग इस दुनिया के वेस्टर्न आर्ट के one of the most celebrated painters में से एक है। इनकी जो पेंटिंग है starry night, ये शायद आपने ज़रूर देखी होगी। ये एक बहुत ही ज़्यादा फेमस पेंटिंग है और इनकी जो अलग पेंटिंग्स भी है वो आज के दिन में मिलियंस ऑफ रुपीज़ में बिकती है। इनको देखने के लिए लोग म्यूजियम्स में भीड़ लगा देते हैं, इतने फेमस है ये। इनके ऊपर काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्रीज, वेब सीरीज और रिसेंटली एक फिल्म भी आई है। अब हर एक फेमस बंदे की तरह इस आदमी की भी दोस्तों लाइफ बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेशनल है, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल, लेकिन दुखद भी। आपको ये जान के हैरानी होगी कि इस महान पेंटर ने अपने जीते जी, मतलब अपने जीवन काल में सिर्फ एक पेंटिंग ही वो बेच सका, सिर्फ एक पेंटिंग। जब ये जिंदा था तब ये बिल्कुल भी फेमस नहीं हुआ था, कोई भी इसकी पेंटिंग नहीं खरीदता था। लेकिन इसके गुजरने के बाद विंसेंट वैन गॉग काफ़ी फेमस हो गया। उसके भी कई सारे रीजंस हैं, लेकिन उसके मरने के बाद ही ये आदमी फेमस हुआ और फिर इसके चित्रों के, पेंटिंग्स के बहुत ज़्यादा भाव लगने लगे। दोस्तों, वैन गॉग का जन्म हुआ था 30 मार्च 1953 में नेदरलैंड्स देश के एक गांव में। इनकी जो ज़िंदगी है वो अलग-अलग स्टेजेस में गुजरी है। कभी इनकी ज़िंदगी अच्छी भी थी, लेकिन कभी ये इतने ज़्यादा डिप्रेस हो गए थे क्योंकि ये एक इंट्रोवर्ट तरह के आदमी थे। तो बहुत ज़्यादा सैडनेस था इनकी लाइफ में, बहुत ज़्यादा लोनलीनेस था। कई वजह से, लाइफ के सिचुएशंस की वजह से वो बहुत ही एक डार्क स्टेज में भी थे। स्पेशली उनका जो मेंटल हेल्थ था वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। और अंत में जाके सिर्फ 37 साल की उम्र में उन्होंने एक मेंटल असाइलम में खुदकुशी कर ली। उनके जो पेंटिंग के ईयर्स है, जिस समय मतलब उनका कैरियर का ईयर्स, वो उनके लास्ट टाइम में ही था। लास्ट के 3-4 सालों में ही उन्होंने अपने सबसे ज़्यादा फेमस पेंटिंग्स की थी। और सन 1890 में उन्होंने खुदकुशी कर ली और इस दुनिया से ये महान पेंटर चला गया। दोस्तों, अब इनके अर्ली लाइफ के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। विंसेंट वैन गॉग का जन्म हुआ था 30 मार्च 1853 में नेदरलैंड्स के एक गांव में। उनके फादर का नाम था थियोडर वैन गॉग, जो कि एक प्रोटेस्टेंट मिनिस्टर थे। उनकी माँ का नाम था एना कॉर्नेलिया कार्बेंटस। उनके परिवार में 6 भाई बहन थे और उनका एक सबसे चहेता भाई था जिसका नाम था थियो। और दोस्तों, ये जो थियो है उसका भाई, वो इसके लाइफ में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। वैसे दोस्तों, इसका जो परिवार था वो कोई गरीब परिवार इस तरह का नहीं था, अच्छे मिडिल क्लास लोग थे।
और बहुत इन्फ्लुएंशियल थे जिस गांव में वो लोग थे। उसके फादर को सब जानते थे, ग्रैंड फादर को जानते थे। काफ़ी ठीक ठाक संपन्न परिवार था। ये परिवार काफ़ी ज़्यादा रिलीजियस था, स्पेशली van gogh के पिता, और उनसे ही ये जो स्पिरिचुअलिज्म है, रिलीजन है, इस तरह की चीज़ें ये van gogh के अंदर भी आई और ये सब चीज़ें उनके आर्ट में भी हमको देखने को मिलती है। वैसे तो दोस्तों van gogh ने बचपन से ही ड्राइंग में उसका काफ़ी इंटरेस्ट था और उसने वो शुरू कर दिया था आर्ट करना, लेकिन कभी ऐसा सोचा नहीं कि वो प्रोफेशनली ऐसा करेगा। उसने अपने करियर की शुरुआत की वहाँ के ही लोकल एक आर्ट गैलरी में एज एन आर्ट डीलर, मतलब आर्ट वगैरह वो बेचता था। और इस आर्ट वाले इस बिजनेस में उसके परिवार के और लोग भी थे। इसका परिवार देखा जाए तो आर्ट के बिजनेस में ही था। उसका भाई जो थियो था वो भी इसी बिजनेस में था। विंसेंट ने बाद में एक स्कूल टीचर की भी नौकरी की, फिर एक प्रीचर के असिस्टेंट भी रहे, रिलीजियस जो प्रीचर होते हैं। मतलब एक तरह से कहा जाए तो दोस्तों उसकी जो ज़िंदगी थी वो स्टेबल नहीं थी, वो खुद भी स्टेबल नहीं था। तो एक ही लाइन ऑफ वर्क में वो कभी एस्टाब्लिश नहीं हो पाया। अगर वो करता कुछ दिन करता, फिर वो उसका मन नहीं लगता तो वो दूसरे में चला जाता। इस तरह का उसका था, मतलब एक कंफ्यूज सोल आप बोल सकते हैं उसको। अब इतने सारे काम और जगह बदलने के बाद उसका एक एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हुआ कि वो अलग-अलग लोगों से मिला, अलग-अलग सोशल क्लासेस के लोगों से मिला और ये सब चीज़ें उसके paintings में भी हमको दिखती है। क्योंकि वो आर्ट डीलर का काम करता था, इसीलिए कई तरह के आर्ट का मतलब उसका एक्सपोज होता था। तो इन सब चीज़ों से भी महान पेंटर्स के जो आर्ट है वो सबको देख के भी वो काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होता था, इन्फ्लुएंस होता था। अब दोस्तों इस तरह से उसकी ज़िंदगी चल रही थी। वो यहाँ वहाँ रहता था, कभी अपने घर के पास नहीं तो कहीं और जाके काम की तलाश में। लेकिन उसकी जो असली आर्टिस्टिक जर्नी शुरू हुई वो शुरू हुई दोस्तों 1880 में। 1880 वो साल था जिस साल उसने जो पेंटिंग है, जो आर्ट है, उसको सीरियसली लिया और आर्ट कॉलेज में अपना दाखिला करवाया। शायद उसके भाई ने ही दाखिला करवाया था या उसको मोटिवेट किया था। वो करीब 27 साल का था उस समय। मतलब इतने सारे जो कैरियर है उसको चूज करने के बाद लास्ट में उसने सोचा कि वो आर्टिस्ट बनने के लिए ही पैदा हुआ है, इसीलिए 1880 में उसने 27 साल की उम्र में आर्ट स्टूडेंट अपने को एनरोल किया, क्योंकि उसको आर्टिस्ट ही बनना था। अब इस चीज़ को करने के लिए वो बेल्जियम चला गया और वहाँ पे एकेडेमिया रॉयल देस बियोक्स आर्ट्स, और वहाँ पे उसने अपना जो डिस्टिंक्ट स्टाइल है आर्ट का वो वहाँ पे उसका उजागर हुआ। कितना कुछ सीखने को मिलता है आप लोग सोच ही सकते हैं। अब इसी टाइम पीरियड में उसने अपने आर्ट में बहुत सारे अलग-अलग टेक्निक्स यूज़ किए, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और इसी वजह से उसका जो आर्ट है वो अलग लोगों से हटके बन पाया।
इसी समय में उसने अपना एक सबसे famous art the potato eaters को भी बनाया था, जिसमें उसने जो रूरल वर्किंग क्लास है, जो गरीब लोग हैं या रूरल लाइफ है, उसको बहुत ही अच्छी तरह से दर्शाया था उस पेंटिंग में। अब दोस्तों यहाँ से उसने आर्ट सीखा, वो आर्ट करता भी गया, लेकिन जो उसके सबसे फेमस पेंटिंग्स है वो उसने फ्रांस के पेरिस में बनाया जब वो 1886 में पेरिस शिफ्ट हो गया। वहाँ वो कई अलग अलग तरह के आर्टिस्ट से मिला, क्योंकि उस समय बहुत ही आर्ट के भी अलग अलग जॉनरा होते हैं दोस्तों, पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट, इम्प्रेशनिस्ट और भी अलग अलग तरह के। तो इन सब चीज़ों में वो घुल मिल गया वहाँ के लोगों से, और उसके बाद उसका जो आर्ट है, असली आर्ट उसका उस समय इवॉल्व हुआ 1886 में। उसके दो बहुत ही खास दोस्त बन गए जो कि बहुत महान आर्टिस्ट थे। उनका नाम है क्लॉड मोनेट और पॉल गॉगिन। स्पेशली जो पॉल गॉगिन है उसके साथ इसका बहुत ही ज़्यादा मतलब फ्रेंडशिप हो गया था। वो बहुत ही ज़्यादा deep colours, dark colours use करता था और उसके जो ब्रश स्ट्रोक्स हैं वो बहुत ही डीप होते थे। ये जो पीरियड है फ्रांस का, यानी कि 1886 से लेके 1889 तक, ये van gogh के करियर का गोल्डन पीरियड माना जाता है। इसी पीरियड में उसने अपने फेमस पेंटिंग जैसे the starry night, sunflowers and cafe terrace at night, इस तरह की पेंटिंग्स उन्होंने बनाई थी इस पीरियड में। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि van gogh का जो करियर है एज ए आर्टिस्ट वो तो अच्छा नहीं चल रहा था। ऊपर से ये जो मेंटल प्रॉब्लम उसका जो बचपन से ही है उसके अंदर, वो भी ठीक नहीं हुआ, और ये जो मेंटल डिप्रेशन और एंजाइटी है इसमें वो और ज़्यादा घुस गया। उसकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा लोनली थी, बहुत ही ज़्यादा। उसको सीवियर डिप्रेशन और एंजाइटी के एपिसोड्स होते थे और इन सब चीज़ों से उसकी जो क्रिएटिविटी है वो भी काफ़ी इफेक्ट हो रही थी। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया दोस्तों, वो अपने भाई थियो से काफ़ी क्लोज था। वो थियो को बहुत प्यार करता था, थियो भी उसको प्यार करता था। तो थियो और van gogh के बीच में मतलब बहुत ही 800-900 तरह के लेटर्स एक्सचेंज हुए, कम्युनिकेशन हुआ, और वो अपने बड़े भाई van gogh को बहुत ही सपोर्ट करता था उसके आर्ट में। मैंने को बोला ही था कि आर्ट क्लास में जाने के लिए भी थियो ने ही उसको बोला था। तो इन दोनों का जो ये रिश्ता है, ये ब्रदरली लव है, तो ये भी van gogh को बहुत सपोर्ट कर रहा था। van gogh के जो साइकोटिक एपिसोड्स हैं, जो उसका मेंटल स्टेट है, वो बहुत ही एक डिल्यूजन जैसा हो गया था, इतना गंभीर हो गया था। उसको अपने मेंटल इंस्टेबिलिटी के बारे में एहसास था, मतलब वो जानता था कि उसके अंदर इस तरह का प्रॉब्लम है, लेकिन वो अपने फिजिकल हेल्थ को बिल्कुल इग्नोर करता था। वो खाता वाता नहीं था अच्छी तरह से, उसको भूख लगती भी थी तो वो इग्नोर करता था, और जिस वजह से उसका जो फिजिकल हेल्थ है वो मेंटल हेल्थ से भी ज़्यादा ख़राब होने लगा। एक बार उसके और उसके एक दोस्त जो गॉगिन है उसके बीच में काफ़ी लड़ाई हो गई, किसी बात से बहस हो गई। उसके बाद ये इतना इमोशनल हो गया कि इसने एक रेजर ब्लेड से अपना ही कान काट दिया था, कान का एक टुकड़ा काट लिया था।
आप सोचिए कितना इमोशनल आदमी होगा दोस्तों। इसके और इसके भाई थियो के बीच में काफ़ी सारे लेटर्स एक्सचेंज हुए और ये लेटर्स थियो की पत्नी ने संभाल के रखा। शायद इन लेटर्स का बाद में कोई बुक भी बना होगा। अब विंसेंट का जो मेंटल कंडीशन है दोस्तों, वो इतना ज़्यादा गंभीर हो गया था कि उसने खुद ही इस बात को रियलाइज़ किया और खुद ही मेंटल असाइलम में वो एडमिट हो गया। मेंटल असाइलम में रहते रहते भी उसने काफ़ी सारे जो उसके फेमस चित्र है वो बनाए वहाँ पे, लेकिन उसको इस तरह के पागलपन के दौरे वहाँ आने लगे। कभी-कभी अच्छा था, कभी-कभी बुरा था, इस तरह से उसकी दिन गुजर रहे थे। और दोस्तों ऐसा नहीं कि इसके ज़िंदगी में कभी कोई लेडी लव नहीं थी। वो एक लड़की जिसका नाम था की, उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करता था। की उससे सात साल बड़ी थी और उसका एक बच्चा भी था। उसने अब सबके सामने की को प्रपोज किया, उसको बोला कि वो उसको प्यार करता है, उसको शादी करना चाहता है। लेकिन जो की है, जो लड़की है, उसने इस आदमी की तरफ मतलब ध्यान ही नहीं दिया और बजाय इसके कि इस आदमी की तरफ ध्यान दे, उसने उसको सिर्फ तीन शब्द कहे, वो है नो नाइन नेवर, इस तरह का मतलब उसने इनकार कर दिया इसके प्यार को। अब आप खुद सोचिए कि इतना ये इमोशनल आदमी है, इंट्रोवर्ट है, कितनी हिम्मत की होगी उसने इस लड़की को ये बात बोलने के लिए, और उसके बाद इस तरह से उसने उसके प्रपोजल को ठुकरा दिया। तो सोचिए इसकी मतलब मेंटल कंडीशन जो पहले ही ख़राब है वो और कितनी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। अब दोस्तों इसी के चलते सन 1890 में मेंटल हॉस्पिटल में ही उसने खुदकुशी कर ली और सिर्फ 37 इयर्स के एज में इस महान पेंटर विंसेंट वैन गॉग की मौत हो गई। अब उसके लाइफ में बहुत सारे पर्सनल स्ट्रगल्स थे। कमर्शियली वो फेलियर था एज ए आर्टिस्ट, कोई बेच नहीं पाया था। सिर्फ एक ही पेंटिंग बेची थी उसने अपने लाइफ में। पैसे वगैरह इसलिए उसके पास कुछ भी नहीं थे। थियो कुछ ना कुछ देता था, उसका परिवार देता था। लेकिन बाद में उसके मौत के बाद दोस्तों विंसेंट वैन गॉग का जो आर्ट है उसने इस वर्ल्ड पर एक लास्टिंग इम्पैक्ट छोड़ दिया। उसके जो यूज ऑफ कलर्स है जो पेंटिंग में करता था वो बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव थे, मतलब उस समय ऐसा कोई नहीं करता था। और उसके जो ब्रश का स्ट्रोक है वो आप पेंटिंग देखेंगे तो मालूम चलेगा बहुत ही यूनिक है। इस तरह के स्ट्रोक से वो पेंटिंग बनाता था। एक और दुखद बात है दोस्तों कि थियो जो उसका भाई था वो विंसेंट वैन गॉग के मरने के सिर्फ छः महीने बाद वो भी मर गया था। विंसेंट वैन गॉग का जो फ्यूनरल था, जो बरियल था, वो भी काफ़ी छोटा था, बहुत ही ऑर्डिनरी था दोस्तों। सिर्फ कुछ दोस्त और कुछ लोकल जहाँ पे वो उस समय रहता था वो लोग ही आए थे। दोस्तों विंसेंट वैन गॉग की जो लाइफ है वो आज भी कई लोगों को इंस्पायर करती है, कैप्टिवेट करती है। ये हमें यही सिखाती है कि जो मेंटल डिजीज़ है या फिर जो मेंटल कंडीशंस है, सिचुएशंस है, वो काफ़ी बुरी होती है एक आदमी के लाइफ में, लेकिन उसके साथ लड़ कर भी आदमी आगे बढ़ सकता है और पेंटिंग जैसे आर्ट जैसे कॉम्प्लेक्स चीज़ को क्रिएट कर सकता है। और ये भी कि जो ये आर्ट वगैरह है, ये सब ऐसे करियर है जो कि बहुत ही थोड़े डाउटफुल है, मतलब इसमें सक्सेस पाना ये बहुत ही अनसर्टेन है। लेकिन इसके बावजूद जो आर्टिस्ट हैं वो इस लाइन में लगे रहते हैं और काफ़ी मेहनत करते हैं, लेकिन किसी को सक्सेस मिलता है लेकिन कोई सक्सेस के बिना ही मर जाता है, जैसे विंसेंट वैन गॉग। तो दोस्तों यही कहानी थी आज की इस महान आर्टिस्ट के बारे में। होप करता हूँ ये कहानी आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और जल्द मिलता हूँ एक और अच्छे कहानी के साथ। Till then thank you so much.